Everyone, welcome to my foundation classes, your any time classroom. तो गाइस अभी चल रहा है हमारा वन लाइनर टेस्ट सीरीज, जिसमें आपको मिलते हैं डेली 50 क्वेश्चंस। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट।
तो आज के सेट का आपका पहला क्वेश्चन है कि सांची का स्तूप किसने बनवाया। जल्दी से आंसर करो, सांची का स्तूप किसने बनवाया? तो सांची का स्तूप किसके द्वारा बनाया गया? सांची का स्तूप बनवाया गया था अशोक के द्वारा। ठीक है, किसने बनवाया सांची का स्तूप? अशोक ने बनवाया था। ठीक है, कहाँ है ये? ये मध्य प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन है, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो गुलाम वंश का संस्थापक था कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन स्थल, तो पूर्वी घाट, ठीक है, ये है पूर्वी घाट, ये है पश्चिमी घाट, दोनों कहाँ पे मिल रहा है? दोनों मिलता है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में कहाँ? तमिलनाडु में नीलगिरी की पहाड़ियों में ये दोनों मिलता है। कहाँ मिलता है? नीलगिरी की पहाड़ियों में। ठीक है, नीलगिरी की पहाड़ियों में ये दोनों पर्वत, सॉरी ये दोनों घाट आके मिलता है। अगला क्वेश्चन है, लावनी और तमाशा कहाँ का लोक नृत्य है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। लावनी और तमाशा ये दोनों कहाँ का लोक नृत्य है? ये दोनों लोक नृत्य है महाराष्ट्र का। ठीक है, महाराष्ट्र का लोक नृत्य है लावनी और तमाशा। अगला क्वेश्चन है, यूनिसेफ कहाँ, यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? यूनिसेफ का मुख्यालय है न्यूयॉर्क। ठीक है, आप याद रखना न्यू चीज सेफ होता है। ठीक है, तो न्यू चीज सेफ कैसे हो जाएगा? जब यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, गैट का जगह डब्ल्यूटीओ ने कब लिया? ये गैट का स्पेलिंग गलत है, जी ए टी टी होता है, general agreement on trade and tariff. ठीक है, तो जी ए टी टी यानी गैट का जगह W T O world trade organisation ने कब लिया? ये लिया था उन्नीस सौ पंचानवे में। और मंथ अगर आपसे पूछा जाए तो जनवरी, जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में गैट का जगह डब्ल्यू टी ओ ने ले लिया था। अगला क्वेश्चन है, मनसबदारी प्रथा किसने चलाई थी? मनसबदारी प्रथा, मनसबदारी प्रथा किसने चलाया था? ये चलाया गया था अकबर के द्वारा। ठीक है, अकबर ने चलाया था मनसबदारी प्रथा। अगला क्वेश्चन है, एलोरा और एलिफेंटा गुफा किस वंश ने बनाया था? ये कहाँ है? महाराष्ट्र में है, आप सभी जानते हो। अब आपको बताना है किस वंश के शासकों ने बनवाया था एलोरा और एलिफेंटा गुफा। तो किस वंश के शासकों ने बनाया था? ये बनाया गया था राष्ट्रकूटों के द्वारा। ठीक है, राष्ट्रकूटों के द्वारा बनवाया गया था एलोरा और एलिफेंटा गुफा। अगला क्वेश्चन है, गुरु तेग बहादुर का वध किसने करवाया था? जल्दी से आंसर करो। गुरु तेग बहादुर का वध, गुरु तेग बहादुर का वध किसने करवाया था? ये करवाया था औरंगजेब ने। किसने करवाया था? औरंगजेब ने। ठीक है, देखो यहाँ पे आपको दो चीजों में कंफ्यूजन होता है, गुरु तेग बहादुर और गुरु अर्जुन देव। ठीक है, ये दोनों आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए दोनों मैंने एक जगह ले लिया है। गुरु अर्जुन देव का वध किसने करवाया?
याद रखना, अ से अर्जुन और अ से औरंगजेब, ये अ अ दोनों एक साथ नहीं होगा, ठीक है। तो औरंगजेब ने तेग बहादुर का वध करवाया है और अर्जुन देव का वध करवाया गया था जहांगीर के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चीन में लाल क्रांति कब हुई? जल्दी से आंसर करो, चीन में लाल क्रांति कब हुई? तो चीन में लाल क्रांति हुई थी उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चोल वंश अपने किस शक्ति के लिए प्रसिद्ध था? देखो चोल राजवंश जो है अपने टाइम में ये किसी खास शक्ति के लिए प्रसिद्ध था। किस शक्ति के लिए प्रसिद्ध था ये आपको बताना है। तो चोल वंश अपने नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था, ठीक है। नौसेना जो था उनका, उसके लिए वो प्रसिद्ध था, नौसैनिक शक्ति के लिए, ठीक है। नौसैनिक शक्ति, ये आप याद रखना, अगर आपको नहीं आता है तो आप इसको नोट डाउन कर लेना क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, लखनऊ से पहले अवध की राजधानी कहाँ थी? ये क्वेश्चन है थोड़ा सा आप लोगों को कंफ्यूज करेगा क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग जितने देख रहे हो उसमें से 80% को यह आंसर नहीं आ रहा है। तो लखनऊ से पहले अवध का राजधानी कहाँ था? तो लखनऊ से पहले अवध का राजधानी था कहाँ था? जल्दी से बताओ, आप लोगों को अगर आंसर आता है तो मैं इसके लिए थोड़ा सा आपको टाइम देता हूँ। फैजाबाद, ठीक है, फैजाबाद। तो लखनऊ से पहले अवध की राजधानी फैजाबाद थी। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोगों में से मैक्सिमम को ये आना चाहिए, अगर नहीं आता है तो अभी कभी इसको याद करो। भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है? चलो मैं हिंट्स देता हूँ एक, ये आंध्र प्रदेश में स्थित है, ठीक है। अब आप बताओ भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य ये कौन सा है? ये है नागा अर्जुन सागर श्रीशैलम, ठीक है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है। कौन सा है? नागा अर्जुन सागर श्रीशैलम, ठीक है, श्रीशैलम, नागा अर्जुन सागर श्रीशैलम, ठीक है। कहाँ है ये? ये है आंध्र प्रदेश में और ये है सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन है, इराक की मुद्रा का नाम बताएं। इराक की मुद्रा क्या है? आसान सा क्वेश्चन, इराक की मुद्रा क्या है? इराक की मुद्रा है दिनार। क्या है इराक की मुद्रा? इराक की मुद्रा है दिनार। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? ग्रामीण विकास संस्थान जिसको आरडीआई भी बोलते हैं, ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? ये स्थित है हैदराबाद में, ठीक है। कहाँ स्थित है? हैदराबाद में, हैदराबाद में, ठीक है। कहाँ है? हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है, भारत की जलवायु कैसी है? भारत की जलवायु कैसी है? तो देखो यहाँ पे कहीं आपको उष्णकटिबंधीय मिलेगा, कहीं उष्णकटिबंधीय मानसून मिलेगा, ठीक है। तो भारत की जलवायु कैसी है? भारत की जलवायु है उष्ण, उष्णकटिबंधीय, ठीक है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी। ठीक है, यह है आपका पूरा एग्जैक्ट आंसर। भारत की म-, वो जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम भारतीय संग्राम किसने कहा था? बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम भारतीय संग्राम किसने कहा था? तो किसने कहा था? जल्दी से आंसर करो, किसने कहा था? ये कहा गया था वी डी सावरकर के द्वारा। किसके द्वारा? वी डी सावरकर के द्वारा। ठीक है, वी डी सावरकर ने क्या कहा था? वी डी सावरकर ने कहा था अठारह सौ सत्तावन की विद्रोही स्वतंत्रता का प्रथम भारतीय संग्राम है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में सरकार के संसदीय स्वरूप कहाँ से लिया गया है? तो हमारा जो संविधान है इसमें सरकार का संसदीय स्वरूप कहाँ से लिया गया है ये आपको बताना है। आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है ब्रिटेन से। ठीक है, ब्रिटेन से लिया गया है संसदीय स्वरूप। अगला क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट में प्रयोग होने वाली गेंद का वजन कितना होता है? जो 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 क्रिकेटर हो जल्दी से इसको आंसर करो। तो टेस्ट क्रिकेट में प्रयोग होने वाली गेंद का वजन कितना होता है? ये होता है 5.5 ऑन्स। कितना होता है? 5.5 ऑन्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे कम वर्षा वाला जगह कहाँ स्थित है? विश्व में सबसे कम वर्षा वाला जगह, सबसे कम वर्षा वाला जगह विश्व में पूछा जा रहा है। अब कुछ लोग अभी तक आंसर कर चुके हैं लेह लद्दाख, वह है भारत का, मैं पूछ रहा हूँ विश्व का। मार खाओगे तुम लोग, जल्दी जल्दी आंसर करने में कुछ भी आंसर कर देते हो। ठीक है, तो लेह लद्दाख नहीं होगा। जिस किसी ने भी आंसर सोचा लेह लद्दाख, अपने आप को एक चमाटा मारो अभी गाल पे। यह है विश्व का क्वेश्चन, आपको ध्यान से पढ़ना है। तो विश्व का कौन सा है? यह है सहारा डेजर्ट। कौन सा है? सहारा डेजर्ट। ठीक है, जो अफ्रीका में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? आसान सा क्वेश्चन, कौन सी है मीठे पानी की सबसे बड़ी झील? यह है लेक सुपीरियर। ठीक है, लेक सुपीरियर, यह है मीठे पानी की सबसे बड़ी झील। अगला क्वेश्चन है, सिकंदर की मृत्यु कहाँ हुई थी? सिकंदर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो सिकंदर की मृत्यु हुई थी बेबीलोन में। कहाँ हुई थी? बेबीलोन में हुई थी सिकंदर की मृत्यु। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? आसान सा क्वेश्चन, जल्दी से आंसर करो, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? यह पाया जाता है विटामिन बी ट्वेल्व में। विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है कोबाल्ट।
अगला क्वेश्चन है, डायनामाइट में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? डायनामाइट आप सभी जानते हो विस्फोटक है, इसमें मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? डायनामाइट में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? ये पाया जाता है नाइट्रोग्लिसरीन। क्या पाया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन, ठीक है, नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाता है डायनामाइट में, ठीक है। बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा में एक तिहाई जगहों को भरने के लिए प्रत्येक कितने वर्ष बाद चुनाव होता है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, जल्दी बताओ। तो प्रत्येक दो वर्ष बाद, ठीक है, प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई जगह खाली हो जाता है राज्यसभा में। अगला क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है एक दिसंबर को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना का नया आधार गीत कौन सा है? या भारतीय सेना का आधार गीत कौन सा है, ये आपको बताना है। तो भारतीय सेना का आधार गीत है मेरा भारत महान। कौन सा है? मेरा भारत महान, यह है हमारे सेना का आधार गीत। अगला क्वेश्चन है, the making of Mahatma film के निर्देशक कौन है? The making of Mahatma movie का नाम क्या है? The making of Mahatma. इस फिल्म के निर्देशक यानी डायरेक्टर कौन है? यह है श्याम बेनेगल। कौन है? श्याम बेनेगल, ठीक है। मूवी का नाम क्या है? The making of Mahatma. अगला क्वेश्चन है, शुंग वंश के संस्थापक कौन है? आसान सा क्वेश्चन, शुंग वंश का संस्थापक कौन है? शुंग वंश का संस्थापक कौन है? कौन है? यह है पुष्यमित्र शुंग। इसमें इतना क्या सोचना आप सभी को, ठीक है। यह है पुष्यमित्र शुंग, ठीक है, यह है शुंग वंश का संस्थापक। अगला क्वेश्चन है, कश्मीर का इतिहास बताने वाला राज तरंगिणी किसकी रचना है? तो राज तरंगिणी क्या करता है? राज तरंगिणी एक बुक है जो कश्मीर के इतिहास को बताता है। अब आपको ये बताना है इसके रचयिता कौन है, राज तरंगिणी के रचयिता कौन है? तो राज तरंगिणी के रचयिता कौन है? आप सभी जानते हो राज तरंगिणी के रचयिता हैं कल्हण। कौन है? कल्हण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बाघ गुफा कहाँ स्थित है? बाघ गुफा कहाँ स्थित है ये आपको बताना है। तो बाघ गुफा है एमपी में। कहाँ स्थित है? एमपी में। अगला क्वेश्चन है, महाबलीपुरम के रॉकट मंदिर को किस राजा ने बनवाया था? महाबलीपुरम के रॉकट मंदिर को, महाबलीपुरम के रॉकट मंदिर को किसने बनवाया था? ये बनवाया था नरसिंह वर्मन प्रथम ने। किसने बनवाया था? नरसिंह, नरसिंह वर्मन ने, ठीक है, नरसिंह वर्मन प्रथम ने, नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनवाया था रॉकट मंदिर। कहाँ है ये रॉकट मंदिर? तो महाबलीपुरम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कवि हरिसेन किस राजा के दरबार में रहता था? आसान सा क्वेश्चन, हरिसेन, हरिसेन किसका दरबारी कवि था? तो ये था समुद्रगुप्त का, ठीक है, समुद्रगुप्त का ये दरबारी कवि था। कौन? हरिसेन।
अगला क्वेश्चन है, पंचतंत्र के लेखक कौन थे? पंचतंत्र के लेखक कौन थे? तो पंचतंत्र के लेखक कौन थे? पंचतंत्र के लेखक थे विष्णु, कौन थे? क्या था इनका टाइटल? विष्णु शर्मा। बहुत जगह आपको विष्णु गुप्त मिलेगा, ठीक है, आप ध्यान रखना। विष्णु गुप्त कौन थे? विष्णु गुप्त कोई और थे, वो थे चाणक्य, ये है विष्णु शर्मा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ओजोन चांदी तथा डैश धातु को प्रभावित करती है। तो ओजोन आप जानते हो, ठीक है, ओजोन ओ थ्री, तो ओजोन चांदी को तो प्रभावित करता ही है, लेकिन पार, चांदी के साथ और किसको प्रभावित करता है? तो पारा को, ठीक है, पारा को यानी मरकरी को भी प्रभावित करता है। अगला क्वेश्चन है, मूंगफली में सबसे अधिक कौन सा विटामिन होता है? मूंगफली आप सभी खाते हो, मूंगफली आपको मूंगफली खाना बहुत पसंद है, लेकिन ये बताओ मूंगफली में सबसे अधिक कौन सा विटामिन होता है? तो मूंगफली में सबसे अधिक होता है विटामिन बी वन। कौन सा होता है? Vitamin B one. अगला क्वेश्चन है, काला पेगोडा कहाँ स्थित है? काला पेगोडा कहाँ स्थित है? तो काला पेगोडा किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है कोणार्क को, ठीक है, तो कोणार्क, ठीक है, कोणार्क को काला पेगोडा कोणार्क में स्थित है। कोणार्क टेम्पल को ही काला पेगोडा कहा जाता है। और कोणार्क टेम्पल कहाँ है? कोणार्क टेम्पल है ओडिशा में, ठीक है, ओडिशा में स्थित है कोणार्क टेम्पल, इसी को कहा जाता है काला पेगोडा। गोल्डन पेगोडा कहाँ है? गोल्डन पेगोडा कहाँ है जल्दी से बताओ। यह है म्यांमार में। कहाँ है? म्यांमार में, ठीक है, म्यांमार में है गोल्डन पेगोडा। अगला क्वेश्चन है, अल्बानिया की राजधानी कहाँ है? अल्बानिया की राजधानी कहाँ है जल्दी से बताओ, अल्बानिया की राजधानी कहाँ है? अल्बानिया की राजधानी है तिराना। कहाँ है? तिराना, ठीक है, अल्बानिया की राजधानी है तिराना। अगला क्वेश्चन है, गुगली शब्द का संबंध किस खेल से है? बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, गुगली शब्द का संबंध किस खेल से है? देखो ऐसे क्वेश्चंस में फिर मैं बार बार बोलता हूँ, आपको ऑप्शन ढूंढने की जरूरत नहीं है, आपको आना चाहिए ऐसा क्वेश्चन। गुगली शब्द का संबंध किस खेल से है? तो गुगली शब्द का संबंध किससे है? यह है क्रिकेट से। किससे है? क्रिकेट से। जो क्रिकेट खेलते हो उनको ये तुरंत आंसर आ चुका होगा। चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? ये था पृथ्वीराज चौहान, ठीक है। जो आप पृथ्वीराज चौहान का स्टोरी आप जानते हो वही पृथ्वीराज है, लेकिन पृथ्वीराज चौहान जो था ये पृथ्वीराज तृतीय था, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? आसान सा क्वेश्चन, इंसुलिन की खोज किसने की थी?
इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो ये किया गया था बेंटिंग एवं बेस्ट के द्वारा। किसके द्वारा? बैटिंग एवं बेस्ट के द्वारा, ठीक है, बेंटिंग एवं बेस्ट के द्वारा, ठीक है, बेंटिंग एवं बेस्ट के द्वारा खोजा गया था इंसुलिन। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से बताओ, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है 27 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 27 सितंबर को। अगला क्वेश्चन है, केरल का राजकीय पशु क्या है? केरल का राजकीय पशु, केरल का राजकीय पशु ये एक वानर है, ठीक है, इसको बोलते हैं शेरपूंछ वानर, ठीक है, शेरपूंछ वानर, ठीक है, शेरपूंछ वानर, ये आप नोट डाउन कर लो, ये एक वानर है लेकिन शेरपूंछ वानर ये है, ठीक है, इसका नाम है शेरपूंछ वानर, ये है केरल का राजकीय पशु। अगला क्वेश्चन है, केरल का हाईकोर्ट कहाँ स्थित है? केरल का हाईकोर्ट यानी उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? यह स्थित है एर्नाकुलम में। कहाँ स्थित है? एर्नाकुलम में। देखो कितना आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन आप इसमें गलत कर लोगे, ठीक है। एर्नाकुलम में है केरल हाईकोर्ट स्थित। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला पूर्ण साक्षर शहर, भारत का पहला पूर्ण साक्षर शहर, जल्दी से बताओ, भारत का पहला पूर्ण साक्षर शहर ये कहाँ स्थित है? ये केरल में स्थित है, मैं बता रहा हूँ। तो अब आप नाम बताओ उस शहर का। भारत में पूर्ण साक्षर शहर केरल का कोट्टायम शहर है। कौन सा शहर? कोट्टायम शहर, ठीक है, कोट्टायम शहर पूर्ण साक्षर शहर है। और पूर्ण साक्षर जिला कौन सा है? ये भी केरल का है। केरल का कौन सा जिला? केरल का एर्नाकुलम जिला, ठीक है, केरल का एर्नाकुलम जिला, जहां केरल का हाईकोर्ट स्थित है, वह पूर्ण साक्षर जिला है भारत का। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण का कश्मीर किसे कहा जाता है? दक्षिण का कश्मीर किसे कहा जाता है? दक्षिण का कश्मीर कहा जाता है केरल को। किसको कहा जाता है? केरल को कहा जाता है दक्षिण का कश्मीर। अगला क्वेश्चन है, अरब सागर की रानी किसको कहा जाता है? अरब सागर की रानी किसको कहा जाता है? अरब सागर की रानी कहा जाता है कोचीन को। किसको कहा जाता है? कोचीन को। अगला क्वेश्चन है, सस्टाम कोट्टा झील कहाँ स्थित है? सस्टाम कोट्टा झील, सस्टाम कोट्टा झील कहाँ स्थित है?
तो सस्टाम कोट्ठा झील कहाँ स्थित है? जल्दी से बताओ। ये स्थित है केरल में। कहाँ स्थित है? ये स्थित है केरल में। क्या नाम है? सस्टाम कोट्टा झील। ठीक है, तो गाइस ये था आज का आपका 50 क्वेश्चंस। देखो आपका टारगेट रहना चाहिए 45 आउट ऑफ 50, 50 में कम से कम 45 ऐसे क्वेश्चंस होने चाहिए जिसका आंसर मेरे आंसर देने से पहले आपका आ जाना चाहिए। चलिए फिर से मिलते हैं कल अगले सेशन में। Till then take care, bye bye.